Assalamoalaikum, उम्मीद है जी आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके साथ दो dresses की designing शेयर कर रही हूँ। ये दोनों आर्टिकल जो है निशात लिनन से बाय किए गए हैं। ये इस साल जो उनकी विंटर कलेक्शन आई है उसी में से ये दोनों बाय किए गए हैं। जो सबसे पहला आर्टिकल मैं आपको दिखा रही हूँ, ये थ्री पीस आर्टिकल है और इसमें जो नेक लाइन है और इसके कुछ पैचेस जो थे वो ऑर्गेन्जा पे इनकी embroidery थी और शॉल जो है वो करंडी की है। और प्राइस इसकी चार हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये है। जी, सबसे पहले देख लेते हैं, ये जी इसकी नेकलाइन, गला गोल बनाया है और जो इसका ये embroidery है ये ऑर्गेन्जा के पैचेस थे जो बाद में फैब्रिक पे अटैच करवाए गए हैं। ये वाले जो है ना ऑर्गेन्जा पे थे, kapray पे ये embroidery नहीं थी, ऑर्गेन्जा पे पैचेस थे इसके, वो गले पे अटैच, जो गले का पैच था गले पे अटैच करवाया गया है और दरमियान में इसके ये बटन लगाए हैं। इस तरह से इसका ऑल ओवर सब प्रिंट है। और इसका जो दामन है वो देख लें आप, दामन के साथ जो है ना, ये मैं बाजू का पैच आपको दिखाती हूँ, ये वाला, ये इसके दामन के साथ था लेकिन वो इस पे लगा हुआ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। तो मैंने क्या किया है कि जो ट्राउज़र का फैब्रिक है ना, उस पे एंकर थ्रेड की सिलाइयाँ लगाने के बाद वो इसके साथ गुम सिलाई के साथ अटैच किया है और ऊपर जो ऑर्गेन्जा का बॉर्डर मिला था वो लगाया है। इससे आप देख सकते हैं इसकी लुक काफ़ी डिसेंट आ रही है। बैक भी इसी तरह से ऑल ओवर प्रिंट में है और बैक पे भी सेम वही designing की है जो फ्रंट पे की गई है। और चाक मैंने इसके जो है सिंपल फोल्ड करके तो सिलाई लगाई है। ये जी बाजुओं की प्रिंटिंग जो है ये डिफरेंट है, ये इस तरह से, और सामने इसके ये बॉर्डर है। अब दो इसके साथ जो थे वो बंचेस मिले थे ऑर्गेन्जा पे embroidery के जो ट्राउज़र पे अटैच करने थे, तो ये जो ट्राउज़र की क्रीज लाइन होती है ना, उसके ऊपर मैंने ये अटैच करवाए हैं। दोनों साइड पे बॉर्डर जो है वो अटैच किए गए हैं। ये वाला जो है ऑर्गेन्जा पे जो बंचेस थे ये अटैच करवाए गए हैं। ये इसकी शॉल है, शॉल का जो स्टफ़ है वो करंडी है, विंटर करंडी है, बहुत ज़्यादा लाइट वेट भी नहीं है लेकिन खद्दर की तरह हैवी नहीं है। ये देखिए सी थ्रू नहीं है लेकिन खद्दर के जितनी हैवी नहीं है। ये जी इस थ्री पीस की मुकम्मल लुक ये है। बहुत नाइस आर्टिकल है, लाइट कलर है लेकिन बहुत अच्छा है।
और फैब्रिक क्वालिटी तो आप जानते हैं, निशात लिनन की काफ़ी अच्छी होती है। तो फैब्रिक जो है इनका काफ़ी अच्छा और खुला था, जो इसके साथ दिया था उन्होंने थ्री पीस में। हाँ जी। जो लेंथ है इसमें वो फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर तक लेंथ जो है वो आसानी बन जाती है, लेकिन अगर आपने लेंथ फोर्टी फाइव रखनी है या फोर्टी सिक्स रखनी है तो फिर आपको थोड़ा सा जो कपड़ा है वो बॉर्डर के साथ अटैच करना पड़ता है। अगला जो आर्टिकल है अब मैं आपको वो दिखाती हूँ। ये भी जी इसी साल का इनका विंटर जो आया है स्टफ़, उसी में से बाय किया गया है। खद्दर है इसका स्टफ़ और ये टू पीस है। टू पीस है आर्टिकल ये और स्टफ़ इसका खद्दर है। और जो प्राइस इसकी है वो दो हज़ार चार सौ नब्बे है, जो टू पीस है इनके खद्दर के। जी, सबसे पहले इसकी नेक लाइन देख लें। ये जो है इसकी प्रिंटिंग है, ये वाली जो है जैसे पेंट सा ऊपर प्रिंट होता है ना, इस तरह से है इसका। और ये मैंने इसके ये नेकलाइन बनाई है। इसके जो दामन की प्रिंटिंग है वो काफ़ी अच्छी है और डिफरेंट है, जैसे अमूमन होते हैं ना बॉर्डर वगैरह वैसा नहीं है, डिफरेंट है इसके जो दामन की प्रिंटिंग है, ये देखें। और ये मैंने लेस इसके साथ अटैच की है, ये ब्लैक कलर में गुम सिलाई के साथ लगाई है, पलटा पट्टी के साथ। और पलटा पट्टी के तौर पे शमोज सिल्क का कपड़ा मैंने इस्तेमाल किया है। आप देख रहे हैं इसकी प्रिंटिंग में जो लाइट पिंक सा कलर है वो मैंने पलटा पट्टी के तौर पे इस्तेमाल किया है। बैक पे प्रिंट जो है वो इस तरह से है और दामन जो है बैक का वो भी जैसे फ्रंट का दामन था ना प्रिंटेड वैसा है। ये जी पलटा पट्टी जो है ये शमोज सिल्क की लगाई है। इसी में से जो पिंक कलर है उसी को लेके इसकी पलटा पट्टी जो है लगाई गई है, उससे मैचिंग ना। बाजुओं की प्रिंटिंग भी इसकी जो है वो डिफरेंट है, बाजुओं पे भी पाइपिंग की गई है। और ये जी इसका ट्राउज़र है और ट्राउज़र पे मैंने सिंपल सिर्फ सिलाई किया है, सिर्फ दो जो पट्टियां हैं ना जो फैब्रिक की प्रिंटेड फैब्रिक की थी वो इसमें लगाई हैं। उम्मीद है जी आपको ये दोनों आर्टिकल अच्छे लगे होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली इसको लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कर दें। और अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो काइंडली कमेंट्स लाजमी किया करें। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।